अब इस वेल्कम बेक तूमाइन वडियो तो गाइज रात को थोड़ा भी गया था पानी बारिश हो रही थी हलकी तो थोड़ा भी गया था इसी की वजह से थोड़ा सा सर्दी जुकाम जैसा लग रहा है और अभी हम निकले अपने काम की और अपने जर्णी को कम्प्लेट करन वर ही आरेस क्योंकि इसी गाड़ी को लेकर आ रहा हूं डेली डेली आज लगबग मेरा इसकुटी बनने वाला है बोले तो हैं कि बन जाएगा लेकिन देखते हैं बनेगा नहीं बनेगा सो गाइस ब्लोग पर कंटिनीव बने रही है नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करके रखना सो गाइस मैं आप सभी से माफ़ी चाहूंगा कि मैं अच्छे तरीके से वीडियो नहीं बना पा रहा हूं और अभी हूँ लाल बाग पर आप देख रहे हो कितनी सजावट हो चुकी है गड़पती स्थापना के लिए और आप सजावट भी देख चुकी है कितना अच्छा से सजाया गया है इस पंडाल को और आगे भी बोस सारी चीज़ है सो गाइज अभी मैं हूँ मार्केट लाइन के अनुमान मंदिर के सामने जो कि आपको दिख रहा होगा और यहां पोदा बेचा जाता है जो कि आपको बताया था लेना हो तो आप ले सकते हो सो गाइस अभी मैं पहुँच चुका हूँ बैंक यूनियन बैंक जो की आपको प्रताब गंज पारा के दूसरे वाले महले में मिली जाएगा मेरा आवाज आपको अजीब लग रहा होगा क्योंकि थोड़ा सा मेरा तबियत खराब है गाइस एक चेक को किलियर होने में ज़्यादा ही समय लगा और मेरा दोस्त बहार रुग रुग के बोर हो गया साइद वो चला गया है उसको कॉल करता हूँ बुलाता हूँ फिर चलते हैं एक चेक को इतना टाइम लगा यार किलियर होने में और गाइस व्लोग पर कंटिनीव बने रही है मेरी थोड़ी जादा ही तबियत खराब है मेडिकल चलता हूँ और उसके बाद चलते हैं गाइस अभी मैं हूँ एरपोड वाले चोक के पास जिसे मारिया चोक कहा जाता है और आप सभी यहां का नजारा देख सकते हो बादल का सीन मस्त है और यहां अभी थोड़ी भीड कम है और सामने सजाया जा रहा है गणे सपंडाल के लिए और हम जा रहे हैं अक जरनी पर उस चीज को लेने और आपको दिखाते हैं अभी हम पहुंचें चमपा बाग पर जो कि आप मेरे लेफ्ट साइड देख सकते हो चमपा बाग सुना तो हूँ लेकिन मेरे को पता नहीं चमपा बाग है किया और यह उसके आगे है बोरे का गोदाम जहां हम आये हैं आप देख सकते है कितना सारा बोरा पड़ा हुआ है पूरा बोरा ही बोरा मिलेगा आपको अगर बोरा और लेना होँ तो आप यहां आके लेख सकते हो चमपा वाग के ठोड़ा आगे है और हमको ये वाला बोरा एक बोरा 30 रुपय का पड़ा था तो हम एक बंड़ा ले जा रहे 50 फिस तो 1500 रुपया हो गया था और गाइज आप देख सकते हो पूरा बोरा यह बाइक का पेटरल खतम हो गया और अभी हम ले जाएंगे फशीनो और उद्री से पेटरल ले कराएंगे और डालेंगे गाइज अभी रात हो चुका है साड़े साथ बज रहे और मैं ओनलाइन ट्रांजेक्शन करवाने आया हो जो कि आप देख सकते हो सो गाइज मैं ऑनलाइन ट्राजेक्शन करवाने आया था यह ऑनलाइन ट्राजेक्शन ने भीना कमॉल के बगल में जोकी करके उसके बगल में नाविया डेली नीट्स है संजे मार्केट का सीन कुछ इस तरीके का है अभी लगबग आठ बज रहे हैं और आप देख सकते हैं पूरा खाली पड़ा हुआ हम आएं टमाटर लेने गाइज अभी मैं हूँ गॉलबजार चौक के पास और मेरे सामने है जेन फैंसी करके उसमें भीया कुछ सावान लेने गए हैं और यहां का सीन कुछ इस तरीके का है सुगाइज फाइनली पहुच चुका हूँ घर और अभी लगबग समय हो रहा है साड़े नो बज रहा है और खाना वाना नहीं खाएं क्यूंकि थोड़ा सा तबियत खराब है आपको आवाद से लगी रहा होगा नैक बंद हो रहा है और थोड़ा सा सिरदर्द हुए गले म खराश है इसलिए थोड़ा ज्यादा बात करने नहीं हो रहा है थोड़ा ज्यादा ही तबियत खराब हो गया सुबह से दीरे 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 बढ़ता बढ़ता ज्यादा ही बढ़ गया थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा है तो गाइस सभी चीज़े अच्छे से हो गई है बस जल नेक्स्ट व्लोग पर जय हिन जय भारत